इस वीडियो में हम जानेंगे पास का इंग्लिश मीनिंग क्या होता है। पास का इंग्लिश मीनिंग होता है नियर, क्लोज, बिसाइड और नियर बाय। इसे हम एग्जाम्पल से समझते हैं। Example, police found the body in a nearby pond. यहाँ नियर बाय का मतलब है पास। उदाहरण, पुलिस को पास के एक तालाब में लाश मिली है।